आपको मेजबान यासर शामी आपके खित्व में हादर है और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान इस वक्ट मैं बहरिया टाउन लाहोर में मौझूद हूँ जहां पर बहरिया टाउन की सबसे बड़ी और सबसे उंची जिसको हाई रेस बिल्डिंग का जाता है विए और ओन टाउन डिलिवरी को यकीरी बनाने के लिए ये टावर बनाया जा रहा है जो के 11 फ्लोर्स पर मुश्तमिल होगा जिसके लोयर, ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर और साइकंड फ्लोर पर खुबसूरत मौल होगा जबके इसके 6 फ्लोर जो है वो रेसिदेंसी के लिए उकुपाइड होंगे, 11 फ्लोर है उसको इन्होंने पैंट हाउस का नाम दिया है जिसमें स्विमिंग पूल, सोना, स्पा, इसके साथ साथ बार्बीक्यू पॉइंट, रूफ गार्डन, स्टेट अफ दी आर्ट स्मार्ट लिविंग रहने को मियसर होगी ये दो भाई, डॉक्टर सुभयल इकराम और डॉक्टर हम्बल इकराम जो हैं, इनकी सरफ़रस्ती में बनाया जा रहा है इससे पहले इन्होंने परलवन टावर बनाया दो साल की कलील मुदद में उसको डिलिवर करना था लेकिन इन्होंने 21 माँ में डिलिवर करके मलिक रियाज समेद प्रॉपटी आइकोंस से ना सिर्फ इन्होंने दाद वसूल की उन्होंने इनको बुलाया तारीफी असनात दी और A.B.S. टावर्स के लिए वेल विशिस का इजहार भी किया ये दुनिया का पहला प्रोजेक्ट है जिसमें एक परसंड भी सूद शामिल नहीं है जो के इन्वेस्टर्स को अपनी तरफ एट्रेक्ट करता है अगर वो किसी भी इस वजए से साइटिसफाइड नहीं होता तो 100% यह उसको उसके पैसे वापस कर देते हैं इसके इलावा कोई धिर्टन चार्जिज नहीं है कोई एक स्टराइड नहीं मैईं जो किमिटमंट है उस commitment पर ही आपको वो चीज मिलेगी और इसलिए इसको दुनिया की पहली शरीया compliant company का नाम भी दिया गया है इतना जबर्दस प्रोजेक्ट और एक रुपया भी सूद नहीं तो आपको मुनाफ़ा फिर कैसे मिलेगा अलहमदुलिल्ला हम लोग पाकिस्तान की नहीं दुनिया की सबसे पहली शरीया compliant company है और हमें इस बाते फखर है कि हम शरीयत के असूलों के ओपर शरीयत को फॉलो करते वे कारोबार कर रहे हैं मैं समझता हूं कि शरीयत को फॉलो करेंगे तो यकीनी मुनाफ़ा होगा सूद में तो तबाही है सूद में जितने भी builders हैं ये जितने भी property icons हैं वो जब भी ये काम करते हैं तो सूद के बगार तो profit होते ही नहीं है कैसे make sure करेंगे उसको अल्ला का बड़ा शुकर है हम लोगों ने किस माँ पहले एक प्रोजेक्ट लॉंच किया था अल्हम्दुल्लाव अपने delivery को पहुंच गया है जिन लोगों ने मारसे जो amounts invest की थी वो आज डबल हो गई उनके amounts तो हम समझते हैं कि सूद के बगार इंशालला उससे जादा कारोबार होगा उससे जादा मुनाफ़ा होगा जो लोग सूद के साथ करें रूफटॉप गारण सुमिंग पूल प्राइवेट एस जेंशल लॉपी साथ लिफ्टें एक जबरदस्त मॉल 24 गेंटे रूम सर्वि है और नाइन फ्लोर के ओपर बेहतरीन आली शान प्रेंट हाउसेज हैं और पार्किंग के लिए क्या इंतजामात होंगे यह बिदिंग तकरीबं डेल लाग स्क्वेर फिट के ओपर मुझतमिल है और इसके चारों तरफ बेहतरीन पार्किंग का इंतजाम किया गया जितने पी रहाईशी इसके अंदर होंगे उनके लिए रिजर्फ पार्किंग ऑफर की जाएंटरेंस पर तक्रीबं 25-30,000 गाडियां जो हैं वो बहरिया टोन में एंटर होती हैं यहां से एक्जिट करती हैं तो इसका मतलब है आपकी जो लोकेशन है बड़ी होट है यह इसके साथ बने वे जितने भी प्लॉट्स आप अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं यह भी सारे कमर्शल्स हैं और यहां पर भी एक बड़ी वसीयो अरीज पार्किंग होगी तो वो तमाम लोग जो इसको खरीदना चाहते हैं उसका पेमेंट प्लैन क्या होगा बड़ी यह असान महा महाना एक साथ है वन बेड अपार्टमेंट अप सिर्फ एक लाख रुपे और टूबर अपार्टमेंट सिर्फ डेड़ लाख रुपे महाना एक साथ से हासल कर सकते हैं और सबसे अची बात यह है कि 36 मा का पेमेंट प्लैन ओफर किया रहा है और 24 महा में आपको इन्शालला पढ़ाते हैं रमजान المبारिक में और पहले इमाम मजजीद हैं जनके पास प्राडो भी है जिनने डाले भी रखे वे हैं गार्ज भी रखे हैं मकसद छिए है कि दीन की खिदमत कर रही है और दीन की खिदमत उस तरीके से कर रही है जो इसके शायाने शायने एक रुपया इमामत का नहीं लेते एक रुपया तरावी पढ़ाने का नहीं लेते यही वज़ा है शायद के इन्हों ने सूथ से पाक कारोबार या रियल स्टेट में दाखिल होने का सोचा पल वन की काम्याबी के बाद ABS टावर इनी के नाम से क्लाइन से कमिटमेंट है और यह हमारे कॉंट्रेक्टर के साथ भी डील है आज के वक्त में इससे बड़ी हाई रैस नहीं है इससे बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है रिजिदेंचल अपार्टमेंट कमर्शल प्रोजेक्ट करेंगे उन तमाम लोगों को जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं या आप पर कोई शौप्स खरीदना चाहते हैं या कोई रेजिदेंसी के लिए को अपार्टमेंट लेना चाहते हैं हम लोग आपकी सरमायाकारी का तहफूज यकीनी बनाएंगे आपके पैसे हमारे पास अमानत हैं हम आपकी अमानत में कभी खियानत नहीं करेंगे पिफृर थाइम डिलिवरी देंगे और जो कमिट करेंगे अगर आपको स्पैनिश वाश्रूम दिखाएंगे अगर हम आपको फैंसी बेडरूम दिखाएंगे उससे बढ़ की कमिट्मेंट को होन करेंगे इन्शाला है मलिक रियास साथ ने आपको बुलाया तो क्या का को लिफावा लफुफा आपको भी दिया आप भी जनरलिस्ट बन गया है मलिक साथ देखें, हम उनके साथ काम करते हैं, हम बहरिये टाउन के आफोराईज़् मलिक अली साभ, मलिक रियास साभ, मलिक रियास साभ, शायद मेह değer क already हमmaker करते हैं और उन्हेंने बस हमें मोटीवेट किया कि अच्छा काम कर रहे हो करते हैं आपसे बुनियादी बात तो यह है कि आपको यह फाइव स्टार होटल की तर्स के ओपर बनने वाला रेजिडेंशल टावर के अंदर अपार्टमेंट बुक कराने का मोका मिल रहा है यहां पर सर्माय करें हर वो एमिनिटी बेरूने मुलके बड़े बड़े ब्रैंड्स होटल में मिलती हैं वो इस मॉल के दर मुझूद हो अगर आपने स्क्रीन पर देख रहे हैं अगर आपने से कोई भी शक्स है यहां पर को शोप्स खरीदना चाहता है या रेजिडेंशल अपार्टमेंट खरीदना चाहता है तो इन नमबर्स पर आप रापता कर सकते हैं 24.7 इनकी टीम्स आपको फैसिलिटेट करने के लिए वहां मौझूद है इस मॉल के हवाले से इसकी कंस्ट्रक्शन के हवाले से आखरी मराहिल तक हम यहां से गाहे बगाहे वीडियो लेकर आपके हित्वत में हाधिर होते रहेंगे तब तक अपने मिजबान यासर शामी को बैरिया टाउन से जाज़त देजिए और देखते लिए डेली पाकिसान अलाहाफैस